हेलो एवरीवन मेरा नाम श्रद्ध आप सभी का स्वागत है प्योर वेजिटेरियन रसोई में आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं और यो बिसकेट का केक फाइव मिनेट में बनता है जो कि इसमें हमें ब्लुकुल भी टाइम नहीं लगता इट्स वेरी इजी इन मेकिंग एक ग्लास दूद्ध केक मिनाने के लिए मोल्ट अब हमें सबसे पहले क्या करना है यह औरियो बिसकेट्स मिक्सी में डालने है हम यह और अच्छी तरह से इंको क्रश करेंगे हम यह क्रश करेंगे और साथ में डालेंगे हम एक ग्लास दूद्ध वन टी स्पून खाने का सोदा और टू सर्विंग स्पून शुगर और हम इसको फिर से मिक्सी में अच्छी तरह से क्लाइं कर देंगे देखिए यह हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल परफेक्ट है एक केक के लिए अब हमें क्या करना है हमें यह लेना है केक मूल्ट अब हमें आइसाक मूल्टो अची तरह से घ्षी करेंगे हमें इसको अच्छे से ग्रिस कर दिया है घी से इसमें पूरे अच्छी तरह से स्प्रेड हो गया है और आज हो इसमें थोड़ी सी मैदा से अच्छी तरह से इसको अच्छी तरह से स्प्रिंकल कर लेंगे साइल्स में कॉर्णर समें सब रगा से यह देखिए बहुत अच्छी से हो रही है आपको ऐसे हलका सा इसको हाथ से करना पड़ता है और एक्स्ट्र हम इसको निकाल देते हैं अब हम इसके अंदर केक का बैटर डाल देंगे हमने क्या करा है पहले से ही ओवन ट्यएट कर लिया है और इसके अंदर हम ये केक रख रखेंगे पैटर और इसके अंदर हमने 280 डिग्री ई चरणी ये इसके यह 5 मिनिट्स रखेंगे तो हम इसको चेक करेंगे कि हमें इसको गती देर और रखेंगे यह ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पैस ये अवन नहीं है तो आप ये केक नहीं बना सकते ये और भी असान हुखा माइक्रोवेव के अंदर आप ये बेटर रेडी करके माइक्रोवेव बाउं के अंदर रखकर 5 मिनिट्स हमें बिल्कुल नॉर्मल मोड पे रखना है 5 मिन पीट्मे केक माइक्रोवेव में रेडी हो जाता है ये बहुत अच्छे से बेग हो चुका है अब हम इसको निकाल लेंगे वाउ इसके अंदर कितना sponge बना है कितना easy हो गया है और यह कितना spongey cake है और यह कितना fluff हो गया है यह देखिए आप और यह बहुत ही टेस्टी है बहुत ही टैंप्टिंग है देखने में इतना अच्छा बेक हुआ है यह देखिए उपर से इतना ज्यादा फड़ चुका है बेक होते होते और अगर आपकोई केक पसंद आया है तो हमारा चैनल लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें थ